नमस्कार दोस्तों मैं हूँ GH यानि Generic Human और स्वागत है आप सभी का GH की पार्ट सला में आज हम जानेंगे कि various competitive exams के लिए पढ़ाई कैसे करें I mean how to study for competitive exams tremendous यह जाने से पहले कि आखिये प्रैयारी कैसे करें पढ़नी इसे हो टो दूटर्म भी वोलते हैं हम और दूसरा पर्म는데 तो जब कीसी काम को कभी काम कशने कि था हुआ जैसे कोई काम हम ने किया फिर उसे छोड़एख भी नहीं कर एक सभता जरज दिन महीन दिन बात किया तो वो सारी बाती पूरी तरह से हमें याद नहीं रहती है उसमें का कुछ portion हम याद रखते हैं और most of the portion हम भूल जाते हैं तो यह मेरा क्या हो गया अभी किया तो मुझे याद है अभी कुछ गंटों तक याद रहेगा और long duration क्या होगा नहीं याद रहेगा basically human memory जो अधा होता है function of time होता है जिसे यह time का graph है और यह आपका memory आपने कुछ याद किया तो वो क्या होगा time के साथ-साथ क्या होगा होता है इस तरह से तो क्या होगा कि अगर आप कि इसी चीज को जाते हैं कि वह पर्मानेट लिया आप के memory में स्टोर रहे हैं तो उसे क्या करना होगा temporary memory में सिख्छ करना पड़ेगा uncertainty तो यही क्या होता है जिसे हम पढ़ते हैं जीजित ना पढ़ते हैं पढ़ता ह्म धाने ही क्या हो इसका हुस्क्त बहुत लगजाते हैं भूल जाते हैं अगाय जाता है तो basically हमारा target क्या है कि short term से क्या करना है उसे permanent यानी long term memory में shift करना है और इसके लिए सबसे बड़ी चीज क्या करनी है हमें बस एक ही की है क्या है revision जो हम कुछ भी बढ़ते हैं जो कुछ भी हम बढ़ते हैं उसे क्या करना है हम एक प्रियोडिकली जो है मतलब एक fix time के बाद उसे बार-बार क्या करना है revision करना है क्या करना है repeat करना है और जब बार-बार repeat करेंगे तो क्या होगा वो sorting ना हो कि वह permanent memory में store हो जाएगा और फिर क्या होगा जब कभी भी हम exams दे रभ या फिर बाद में भी future में भी उसे हम use कर सके ठीक है तो अब देखिए तो अब क्या होता है बहुत सारे किसफर से समय के साथ क्या होगा आप जैसे इसे फीट करेंगे और वह क्या होते जला जाता मत्तलफ खतम होते जाघाता तो इसलिए हमने क्या करना है कि revision के माधियum से जो कुछ भी हम भूल रहे हैं उसे क्या करेंगे फिर से दुबारा फीड कर लेते हैंसलिए कभी उस खीक का हाथ तो रिवीजन तो रिवीजन कीसे हमें करना है एक periodic करना परिएोडिक मतलब एक एक fix time के बात, छीक है अब जयसे हम रोज क्या करते हैं, 6 गंदा प्रते हैं कोई भी subject कैसे पर दो चीज़ में एक दम जड़ी है अगर दो subject पिस्टास दो से 3 हिंडा maximum मैक्सिमम 2-3 गंटा का एक रिवरेशन होना चाहिए उसके बाद क्या करें 2-3 गंटा पढ़ें फिर क्या करें कि 10-15 मिनट का क्या करें एक पानी पी ठीक है यंश्क ब्रेक है वो 30 मिनर्ट का हो इस तरण का नहीं ब्रेक pare करें अभड़ेक है और और वल्यक्स अन जैसके ब्लक ब्रेंट को आलम лससे बैठें देखन चलेगा ऐसा कुछ नहीं करें जिससे आपके brain को और work करना पड़े, तो फिर वो आपका break नहीं होगा, इससे क्या होगा, आपका फिर दिमाग को काम करते ही रहा जाएगा, इसलिए जो rest आपको चाहिए, वो rest आपको क्या नहीं मिल पाएगा, इसलिए ऐसा कुछ चीज करें, जिससे पानी पी सकते हैं, आप आँख बंद करके, पावरनेप भी ले सकते हैं, या फिर ध्यान कर सकते हैं, इस तरह का कुछ करें जिससे आप क्या करें, बेटर करें, फिर से refresh हो जाएगा, पर से पूरी energy के साथ आप क्या करें, ठीक है, आप क्या करेंगे, जो भी आपने define क्या, ये तीन गन्टा क्या, किसी की अगर आपको लगता है, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, जो आपकी efficiency होती है, होती हो भी time का function होता है, शुरू के few hours जो है, ये मांते हैं 3 गन्टा, तो ये अच्छा perform करें, देखें, कम ही जार, फिर उसके बाद क्या होता है, फो डिक्री होने लगता है, तो जब आप ब्रेन को फिर काम करें, लगाए हैं, लगाए हैं, तो इससे आपको कोई फायदा नहीं होगा, तो जब आप break ले लेंगे, छोटे short period के लिए, तो क्या होगा, उसके बाद फिर करेंगे, तो आपको फिर कभी कोई problem नहीं होगा, और अप अच्छे से उस चीज को पढ़पा पढ़ा है, ठीक है, basically मेरा effective पढ़ाई क्या हुआ, पांच निठा हुआ, पीच में मेरा क्या हुआ, कि 20 मिनिट्स का break हो गया, ठीक है, और last का क्या होगा, कि 40 मिनिट्स जो होगा, तो उसको हम क्या करेंगे, revision, मतलब हम क्या क्या, हमने जो है, 6 गान तक जो भी मेरा पढ़ा जब आप पढ़ने बैठें, तो stopwatch, timer, whatever, जो भी आपको कर्मिनिट लेगे, ठीक है, वो लेके आप स्टार्ट कर दें, ठीक है, और जब भी अगर आप 2 मिनिट के लिए भी table से उठ रहे हैं, या जहां भी पढ़ते हैं, वहां से उठ रहे हैं, तो आप पहुच कर दें, ठी या फिर effectively कितना घंटा पढ़ते हैं, तो आप पहुच कर दें, फिर जब दुबार आप बैठ रहे हैं अपने टेबल पर पढ़ने के लिए, ब्रेक के बाद या फिर जिस भी वजह से आपने उठा था, फिर से बैठ गया तो फिर से बैठ गया है, तो आप देखेंगे कि आ लास्ट पांस घंटे में जो कुछ भी पढ़ा है, तो उसको क्या करेंगे, एक बादी काप कर लेंगे, ठीक है, अच्छा यह मैंने सीखा, यह चीज मैंने बढ़ा, अच्छा यह है, कोई फॉर्मूला है तो इसको मैंने फिर से क्या करें, कि revise कर लिए, repeat कर लिए, recall कर तो confusion हो जाता है, अगर आप उस instant पर पढ़ने के just बाद, पढ़ने के last hour में क्या करेंगे, आप रिविजन कर लेंगे, तो आपका formula है, वो अच्छे से sequence में क्या होगा, कि हर चीज जो है आपका arrange हो जाएगा, अच्छा यह चीज यह ऐसे था, यहाँ पर यह था, आप उस relation क को समझ पाएंगे, कि अच्छा इस formula में यह था, इस formula में यह नहीं है, अगर यह होगा तो ऐसे करेंगे, यह होगा तो ऐसे करेंगे, तो यह चीज आप तो है, उस समय जब आप रिविजन करेंगे, तो उस समय यह चीज आपको पायदा हो जाएगा, ठीक है, उसके बादे आप क्या करेंगे यह तो मेरा डेली का पढ़ने का रूटीं होगे जो भी है ऐसा नहीं कि मैंने एक्जाम्पल के तौर पर आपको 6 गंटा बता है जरूर नहीं कि आप 6 गंटा भी आप 8 गंटा 10 गंटा 12 गंटा जैसा आपका टाइंग पर्मीट करें या जैसे आपके बढ़ते चले जाएंगे फिर क्या करेंगे अब वीकली रिविजन कैसे करें तो देखे हमें हमें रिफ्रेश्ट भी होना जड़ी होता है इंदान है स्टुटेंट आइप में जी रहें तो युआ करना भी ज़रूरी है तो कंपेटिटिव इंग्जाम्स के लिए एक और होटेंगा मानते हैं की किसी कंपरेटिशन का किडिया देने के लिए से लिवस कम्पॉणीट करने के लिए मुझे टोतल जो है एक हई गंड़ेंटे पढ़ना हो शंज हिसका क्या तरीका है कि 500 जो है वह दोर्वा आमस रखे ठीक है ऐसा हो सकता है या फिर दूसरा क्या तरीका है कि 10-10 घंटा जो है ठीक है वो सौ दिन पड़े यह दो तरीका हो सकता है तो basically हम मेरा personal opinion क्या है इसको आप प्रिपरिंगे कम समय में आप ज्यादा मेहनत करें या ऐसे पढ़ेंगे ज्यादा वक्त लेंगे किसी एक्जाम के प्रि करने लगेंगे और पहला यह आपका हो जाएगा और दूसरा क्या होगा लेकि वही कम टाइम अप लेते हैं तो आप मोटिवेटेड रहेंगे आप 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 है जैसे आपका टाइम पर मेट करें बिस्क्राइली करने करने के कि आप कम टाइम ले पर ज्यादा आवर्स प्र क्योंकि अगर जैसे कि इस टाइम बीटते चला जाएगा अगर लंगा कम पढ़ते हैं आप ज्यादर वक्त ले रहे हैं तो क्या होगा कि आप बहुते चले जाएगे तो इससे क्या होगा फिर आपको एक्स्ट्रा वक्त दे देना पड़ेगा रिविजन के लिए लेकिन वह करते रहें और बहुत अलग अलग सोर्स है उससे देखे कि कहीं कोई गैप तो नहीं है जिसे हम फील करें तो आपको वह इंटेंसिटी बना कर रखना है मैंशा से वह स्प्रीट बना कर रखना पड़ाई के लिए तब जाके आप बहुतर पाप कर पाएंगे और हमेशा कोश करेंगे लगेगा एक ही चीज क्या बार बार पढ़ना एक ही कंपटिशन क्या बार बाता है यारी करना इसलिए शुरू का इटम्स जो है पूरे जोर्स के साथ अब लगाई है और कीजिए और मुझे पूरी उमीद है कि आप जरूर सफिस होगे तो चलिए आगे हम बढ़त साथ नहीं आपको छे दिन ही पढ़ना है एक दिन आप बचा करे है और उन्हीं कि यहे चीक और सअथ वां धीन जो दिन पार नहीं उपा रहें तो वो क्या करेंगे कि Saturday को तो जल्दी सो लेंगे और Saturday को अपना पूरा नींद पूरा कर लेना है ठीक है ताकि जब भी आप Sunday को उठे ते पूरी तरह से रिफ्रेश रहें और Sunday को क्या करें या तो आप दीन में अगर आप मस्ति करते हैं घुमना है और दोस्कों के जाद घु और फिर सामने आप मूँए जो भी आपको तो आप अपने सुविदा के अनुसार जो है Sunday को एड़स्ट कर सकते हैं अगर Sunday को आपका schedule कहीं बीजी है या फिर आप कहीं जाने वाले किसी दोस्के यहां या फिर family के साथ तो आप क्या करेंगे ये Sunday का revision जो है वो क्या करेंगे ज्यादा था लोग इसलिए problem में आलता है एक्जामस में कि वह बस पढ़ने पर ज्यादा फोकस करते हैं revision पर नहीं करते हैं तो revision करना एकदम जरूरी है आप सप्था में 5 ही दिन पड़े है 4 दिन पड़े हैं लेकिन वह आपको आपको revision करना ही करना है लिकम एक दिन revision जरू monthly revision schedule भी होना चाहिए तो क्या करेंगे monthly revision कैसे करेंगे तो आप जिसे weekly पढ़ने ना तो साथ साथ करके ऐसे तो आप आखरी में क्या करेंगे कि महीना के last का दो से तीन दिन ठीक है आप अपनी सुविदाय का क्या करेंगे इसे पढ़ाई नहीं करेंगे चाहे वो जो भी दिन भी दीं पढ़े संड़े पढ़े मंने पढ़े कमारऊ फ़िव डरी में वाटवल वन्ल ना तो दो चतीन दीन आपको रिजर्व करना का को और एक चीज सबसे बड़ी चीज जो आप वीकली रिविजन करना है तो उसमें आप क्या कीजे जो भी देकर सुरू में जब भी आप जो डेली आप पढ़ रहे हैं उसमें आप क्या कीजे कि पूरे आप क्या कर सकते हैं या डिस्क्रिप्टिव नोड भी बना सकते हैं तो उसको क्या कर सकते हैं आप सौर्ट नोड भी बना सकते हैं ठीक है मेमोरी मैप भी बना सकते हैं इस तरह कि जो है वह संदे को आप अपने अनुसा है ठीक है यह जो डिवीजन जो आपने पढ़ा इस नोड का यह क्या होगा आपका जिस्ट हो जाएगा फुल मिलाकर मतलब इससे देखेंगे आपको पूरा बात जो आपने जो कुछ भी करेंगे तो आप यह एक बाइस को अच्छे से देख लेंगा और फिसको रिवीजन कर लेंगी तो इसके बाद आपको क्या होगा जब यह आपका बन जाएगा सौर्ट मेमोरी नोट तो फिर आपको बहुत मेहनत करने की जरूद नहीं है जब कभी आप सौर्ट मेमोरी देख ठीक है तो इस तरह से आपको पढ़ना है थैंक्यू गाइस